लोक निर्माड विभाग द्वारा करोड रूपे की लागत से गाउं शकर पुरा से चांदपुरा वा चांदपुरा से मूसा खेडा तक सड़क का निर्माड करवाय जा रहा है लेकिन ठेकेदार द्वारा सड़क निर्माड में खटिया मैटीरियल का प्रियोग किया जा रहा है जिससे ग्रामीडों ने सरकार वा विभाग के प्रतीर रोश बना हुआ है ग्रामीडों ने थेकेदार पर कारवाई करने वा सड़क को दोबारा से बनवाने की मांगी है ताकि ये सड़क लंबे समय तक चल सके ग्रामीडों के रोश की सूचना पाकर लोक निर्मार विभाग के जई बर बीर सिंग मौके पर पहुँचे वठेकेदार को काम बंद करने के आदेश दिये हैं जेई ने ग्रामीडों को आश्वासन दिया कि सड़क को दोबारा से बनवाया जाएगा तथा मामले की जाच की जाएगी आपको बता दे कि लोक निर्मार विभाग द्वारा एक करोड़ गत्रस लाकी लागत से शकरपुरा से चांदपुरा वचांदपुरा से मूसा खेडा गाउं तक सड़क का निर्मार करवाना है जिसका कारिस सुरेंद्र हिसार द्वारा किया जा रहा है मंगलवार को सुबह जब ग्रामीर रोड से गुजर रहेते तो सड़क उखड़ी मिलने पर उनका गुस्सा भड़क उठा ग्रामीरों ने सरकार वा प्रसाशन से गुहार लगाते वे कहा कि ठेकेदार द्वारा मिटी पर तारकोल डाल कर सड़क बनाई जा रही है जिससे ये सड़क उखड़न शुरू हो गई उन्होंने कहा कि इस मामले की जांच के बार ठेकेदार के खिलाफ कारवाई की जाएगी तथा सड़क को दोबारा से ठीक तरीके से बनाये जाए ग्रामीर जस्बीर सिंग वबिक्रम सिंग ने बताया कि ठेकेदार द्वारा मिट्टी के उपर बारीक बजरी डाल कर सड़क बनाने का कारे किया जा रहा है जिस पर प्रसाशन कोई एक्षन नहीं ले रहा सरकार द्वारा गुडवता पून कार करवाने के दावे किया जाते हैं लेकिन ठेकेदार द्वारा घटियस तर का मटीरियर लगा कर कारे किया जा रहा है जिससे ये सड़क तूटनी शुरू हो चुकी है उन्होंने कहा कि ये करीब साड़े तीन किलोमीटर लंबी सड़क बनाई जानी चाहिए जिसमें ठेकेदार द्वारा खोटाला किया जा रहा है ठेकेदार के खिलाव जार्च के बाद उचित कारवाई की जाए वस सड़क को दो बारा से बनाया जाए लोक निर्मार विवा के जोई बलवीर सिंग ने बताया कि बारश के चलते दिक्कत आई है जो ठेकेदार द्वारा गलती की गई है उसको ठीक करवाया जाएगा उन्होंने बताया कि काम को बंद करवा दिया है इसकी जांच भी की जाएगी तो ये क्या मामला है आपके सामने क्या सड़क मे क्या लगता है जाレ रहे क्या मामोला इह जा हूंक लेटेस्ट वीडियोज के लिए अभी सब्सक्राइब करें एवन हर्याना को और प्रेस करें बेल आइकन ताकि सभी अपडेट्स आपको मिले सबसे पहले